भी आती रोजकर ये नस्ये करिए नस्येभर तीसरा संबहब होजये तो होते हैं एक तो चुकी सरीर में dehydration हुआ मतला hydration की कमी हुए पानी की कमी हुई और सूखना चाहे वह जमीन सूखते करके चटके जिसको शूखा पढ़ना बोलते हैं चाहे वह सरीर में सूखापन लगे कहीं पानी की कमी की वज़े से ही होता है पहला काम दूसरा गले को सूखने का एक और रीजन होता है वो होता है नाक का बंद हो जाना अगर नाक बंद है और आप मुझे सांस भरोगे तो निश्चित ही सांस मतलब हवा अगर कहीं भी होगा तो रुखा बंद कराएगा गले को सुखा देगा तो अगर नाक बंद हो जाएगी तो गला सूखेगा या फिर पानी की कमी है तो गला सूखेगा पानी की कमी है तो पानी की आप उर्थी करिए नाक बंद है तो नाक को खोलने के लिए विसेश तीन उप्चार होते हैं जो आपको सब सिखाया जा रहा है यहां खूब सारा तो आप नेती रोज करिए रोज दूसरे नमबर पर कैसे भी करके आप regular नस्य करिए नस्य मतलब नाक में गाय का घी या फिर बदाम रोगन तेल या फिर आप और कोई उप्चारिक तेल डाल सकते हैं और तीसरा संभव हो जाए तो ओयल पुलिंग ओयल पुलिंग भी आपके मुँ को और नाक को ठीक रखने का काम करती है ओयल पुलिंग मतलब एक चमश सरसों का तेल मुँ में भर के चलाना तो ये अगर आप करते हो तो डेफिनेटली आपको बहुत अच्छा आराम हो जाएगा